हाय एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं ड्राई चूरा मटर। इसे बनाना बहुत इजी है, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। सबसे पहले एक कढ़ाई में हम टू कप पोहे लेंगे। हमने बारीक वाले पोहे लिए हैं जो काफ़ी पतले होते हैं। ये मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। हमें इसे लगातार चलाते रहना है और तीन से चार मिनट तक रोस्ट करना है। तीन से चार मिनट में पोहे थोड़े क्रिस्पी हो जाएँगे। हम इसे हाथों से भी चेक कर सकते हैं। तीन से चार मिनट के बाद एक बार हम चेक कर लेंगे और फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। हमें इसे रोस्ट करते समय लगातार चलाते रहना है, चलाना नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये जलने लगेगा। अब इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और सेम कढ़ाई में हम टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। जब ऑयल बिल्कुल अच्छे से हॉट हो जाए तब इसमें हम राई दाना और जीरा डालेंगे। इसे बिल्कुल अच्छे से भुनने देंगे और इसमें करी पत्ते डाल देंगे। अब इन सभी को हल्का सा भुनेंगे जब तक इसमें से बहुत ही बढ़िया स्मेल ना आने लगे। फ्राई होने के बाद बारीक कटी हुई हरी मिर्च और लहसुन डालेंगे। आप चाहें तो अदरक को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। हम इसे लगभग हाफ़ मिनट तक भूनेंगे जब तक इसका कलर हल्का सा चेंज ना होने लगे, तब तक हमें इसे भुनना है। थोड़ी देर में इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। अब इसमें हम ताजी हरी मटर डालेंगे। आप चाहें तो फ्रोज़न मटर भी डाल सकते हैं। स्पैचुला की हेल्प से अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें हम सॉल्ट डाल देंगे। सॉल्ट डालने से मटर बहुत ही जल्दी कुक हो जाएँगे। सॉल्ट अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे एक ढक्कन से ढक देंगे। ढक के बीच बीच में चेक करते रहेंगे। लगभग दो से तीन मिनट में मटर बिल्कुल अच्छी तरह से पक जाएगी। अब हम ढक्कन खोलेंगे। ये देखिए, मटर बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें हम हल्दी पाउडर, गरम मसाला, हमने बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला लिया है। आप इसके बिना भी बना सकते हैं या आप इसमें ब्लैक पेपर पाउडर भी डाल सकते हैं। ये हम चीनी डाल रहे हैं। चीनी डालने से पोहे बहुत ही टेस्टी बनते हैं। हम चीनी बहुत थोड़ा सा ही डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। अब इसमें हम बारीक कटी हुई धनिया की पत्तियाँ डाल के हल्का सा मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पे लगभग हाफ़ मिनट तक भुनेंगे ताकि इसमें चीनी के पार्टिकल्स ना दिखें। आप चाहें तो चीनी के पाउडर को भी डाल सकते हैं इसके प्लेस पे। मिक्स करने के बाद ये हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल रहे हैं। इसे डालने से ये बहुत टेस्टी बनता है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप इसको पसंद नहीं करते हैं तो आप ना डालें। मिक्स करके हल्का सा भुनेंगे। हाफ़ मिनट में ये बिल्कुल अच्छे से भुन जाएगा। हाफ़ मिनट भुनने के बाद जो हमने पोहे रोस्ट किए हैं उसे डालेंगे। हम एक साथ सारे पोहे डाल देंगे जितने हमने रोस्ट किए हैं। पोहे डालने के बाद अब इसे स्पैचुला की हेल्प से बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को हम इस समय थोड़ा मीडियम कर देंगे। हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक पोहे का कलर बिल्कुल चेंज ना होने लगे। थोड़ी देर में पोहे का कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, तब तक हमें इसे मिक्स करना है।
ये देखिए, बिल्कुल चेंज हो गया पोहे का कलर और देखने में कितना बढ़िया दिख रहा है। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे। आप इसे गर्मा गर्म ही खाएं, नहीं तो ये क्रिस्पी नहीं लगेगा। हमारा ड्राई चूरा मटर बनकर तैयार है। आप इस पोहे की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो please like, comment and share करें और हमारे अगले वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमने और भी पोहे की रेसिपी शेयर की है, आप उन्हें भी ट्राई करें। Thanks for watching.